बड़ी खबर देहरादून से आपको बता दें, जहाँ केंद्र सरकार को घेरने की तैयारी में है कांग्रेस। आज राज्यपाल आवास का घेराव करेगी कांग्रेस। राजस्थान के सियासी संकट पर सौंपेगी ज्ञापन। तो राज्यपाल के जरिए राष्ट्रपति को भेजा जाएगा ज्ञापन। तो विपक्ष को घेरने की पूरी तैयारी हो गई है। लगातार नए नए मुद्दे उठाए जा रहे हैं और आज राज्यपाल के जरिए राष्ट्रपति को भेजा जाएगा ज्ञापन। और एक बार फिर से कांग्रेस जो है घेरने की तैयारी में है। राजस्थान के सियासी संकट पर आज ज्ञापन सौंपेगी। राज्यपाल के जरिए राष्ट्रपति को भेजा जाएगा ज्ञापन। तो देहरादून से बड़ी खबर, केंद्र सरकार को घेरने की तैयारी में है कांग्रेस। आज राज्यपाल आवास का घेराव करेंगी कांग्रेस। राजस्थान के सियासी संकट पर ज्ञापन सौंपेगी। तो विपक्ष लगातार कोई ना कोई मुद्दा ढूंढ निकालता है और इस बार राजस्थान का मुद्दा है। सीधा रुख करते हैं हमारे संवाददाता अजीत काम्बोज का, जो इस वक्त हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। अजीत, विपक्ष लगातार कोई ना कोई अहम मुद्दा निकाल के लेके आ जाता है। अब राजस्थान का मुद्दा गरमाया हुआ है, इसको ले, लेकर विपक्ष की क्या कुछ तैयारी है, विपक्ष किस तरह से घेराव करने वाली है आज?
बिल्कुल पूजा, अगर आक्रामक रुख की बात की जाए तो विपक्ष अब पूरी तरह से राजनीति के मूड में आ चुका है और इसको लेकर राष्ट्रीय नेतृत्व की तरफ से जो भी दिशा निर्देश संगठनों को मिल रहे हैं उसके अनुसार ही यहाँ पर कार्रवाई हो रही है।
जी अजीत, आवाज पहुंच पा रही है?
जी पूजा।
जी, हम आपसे ये जानना चाह रहे थे कि किस तरह से विपक्ष जो है तैयार है।
बिल्कुल पूजा, अगर विपक्ष की बात की जाए तो वो अब आक्रामक भूमिका में नजर आ रहा है।
जी
कोरोना काल में हालाँकि उन्होंने दबे स्वरों में अपनी बात को उठाने का काम किया, सोशल डिस्टेंसिंग और कोविड के जो भी नियम थे उनके अनुसार उन्होंने अपनी राजनीतिक लड़ाई लड़ी है, लेकिन अब वो फुल मूड में है, चाहे फिर वो महाराष्ट्र के तमाम इश्यूज की बात हो या फिर अन्य राज्यों की बात हो। और अब जब बड़ा मुद्दा उनके हाथ लगा है सीधे तौर पर राजस्थान का, तो राजस्थान को लेकर आज राज्यपाल आवास का घेराव किया जाएगा कांग्रेस की तरफ से। लगभग 11 बजे का समय रखा गया है राज्यपाल आवास के घेराव का, तो इसको लेकर जिला प्रशासन ने भी तैयारियां पूरी की है। और अगर कांग्रेस की बात की जाए तो मुख्य विपक्षी दल है Uttarakhand में और लगातार सरकार के खिलाफ आक्रामक रहा है। राज्य सरकार की अगर बात की जाए तो कई मुद्दों पर राज्य सरकार को घेरने का काम किया और महंगाई को लेकर सीधे तौर पर केंद्र सरकार पर भी निशाना साधा गया। अब लोकतंत्र की हत्या की बात करते हुए राजस्थान के मुद्दे को लेकर सीधे तौर पर राज्यपाल का घेराव किया जाएगा और राज्यपाल के माध्यम से ही सीधे तौर पर राष्ट्रपति को एक ज्ञापन प्रेषित किया जाएगा। तो कांग्रेस सीधे तौर पर अब इस मूड में आ चुका है कि अपनी लड़ाई को अब कांग्रेस भवन से बाहर निकलकर सड़कों पर लड़ना होगा। अभी तक जो भी आंदोलन रहे हैं वो कांग्रेस भवन की परिधि के भीतर ही रहे हैं, लेकिन अब राज्यपाल आवास का घेराव करने का एक बड़ा फैसला है कांग्रेस संगठन का, और जिसको लेकर तैयारियां पूरी होने का दावा किया जा रहा है कांग्रेस की तरफ से। और लगभग 11 बजे समय रखा गया है राज्यपाल आवास का घेराव करने का।
जी बिल्कुल अजीत, तो राज्यपाल आवास का घेराव करने की तैयारी चल रही है।
जी
इस तैयारी में कौन-कौन से बड़े नेता कांग्रेस के शामिल हैं?
कांग्रेस की अगर बात की जाए तो प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह की अगुवाई में ये पूरा राज्यपाल घेराव का कार्यक्रम होगा और इसमें तमाम उन नेताओं को भी आमंत्रित किया है जो राजधानी देहरादून में मौजूद होंगे।
जी।
उम्मीद की जा रही है कि पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष किशोर उपाध्याय समेत तमाम जो बड़े नेता हैं उनको इस पूरे घेराव कार्यक्रम में आमंत्रित किया गया है और वो सब इसमें उपलब्ध रहेंगे। हालांकि मौसम खराब बना हुआ है और लगातार देर रात से यहाँ पर बारिश हो रही है राजधानी देहरादून में, तो आगे किस तरह का मौसम इनको अनुमति देता है उसका भी देखना होगा और जिला प्रशासन किस तरह से इनको अनुमति देता है नहीं देता है राज्यपाल आवास तक जाने की, इसका भी इंतजार हो रहा है। कांग्रेस की तरफ से 11 बजे का समय लगभग रखा गया है राज्यपाल आवास के घेराव का। अब उससे पहले जिला प्रशासन कहां पर इनको रोकता है, पुलिस की सुरक्षा व्यवस्था क्या रहेगी, तो तमाम ऐसे इश्यूज हैं जो अब थोड़ी देर बाद ही क्लियर हो पाएंगे।
जी बिल्कुल अजीत, बात हरीश रावत की करें तो वो लगातार कई आरोप लगाते रहते हैं और चर्चा का विषय बने रहते हैं, विपक्ष को लेकर लगातार ताने भी मारते रहते हैं। अब उनका कहना है कि केंद्र सरकार विपक्ष की आवाज को दबाना चाहती है, इसको लेकर कांग्रेस का क्या कुछ कहना है और आज की तैयारी में हरीश रावत का कौन सा अहम भूमिका है जो सभी मतलब नजर बना के सभी ने रखी है?
बिल्कुल पूजा, आपने ठीक कहा। अगर हरीश रावत की बात की जाए तो वो एकला चलो की राजनीति पर ज्यादा विश्वास रखते हैं और Uttarakhand के भीतर वो मौजूद रहते हैं, तो संगठन से अलग हटकर उनके कई कार्यक्रम होते हैं।
जी।
चाहे महंगाई को लेकर उनका बैलगाड़ी पर यात्रा निकालने की बात हो, कांग्रेस संगठन की तरफ से प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह धरना प्रदर्शन करते हैं तो ठीक उसी वक्त हरीश रावत अपनी अलग से बैलगाड़ी लेकर रवाना हो जाते हैं। तो तमाम ऐसी चीजें हैं जो हरीश रावत के मन में चलती हैं और वो अपने स्तर से ही उसको संपन्न भी करते हैं। अब आज के कार्यक्रम को लेकर हालांकि जो जानकारी मिल रही है, प्रदेश संगठन की तरफ से सभी बड़े नेताओं को आमंत्रित किया गया है इस बड़े कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, लेकिन देखना यही होगा कि क्या हरीश रावत इस कार्यक्रम में शामिल होते हैं या केवल एक संवैधानिक तौर पर ही आते हैं या सीधे तौर पर एक जो प्रक्रिया होती है केवल संगठन पर आकर खड़े होते हैं। तो तमाम ऐसी चीजें हैं जो हरीश रावत के मन में चलती रहती है। संगठन को कितना तवज्जो देते हैं इस बात की बानगी भी आज के कार्यक्रम में सामने आ जाएगी। इसके अलावा जो बड़े शीर्ष नेता हैं कांग्रेस के, वो उसमें कितना शामिल होते हैं।
जी।
हालांकि प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह लगातार अपने नेतृत्व में कई कार्यक्रम चलाते जरूर नजर आ रहे हैं, लेकिन वो अंजाम तक पहल-, पहुंचने से पहले ही कई बार बिखर भी जाते हैं।
जी जी अजीत, तो देखने वाली बात होगी कि विपक्ष किस तरीके से तैयार है और क्या कुछ अहम मुद्दा नया लेकर इस बार आता है। बहुत बहुत शुक्रिया अजीत हमसे जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए।